जानते हैं EBD सिस्टम के बारे में लेकिन सबसे पहले मेरे प्यारे दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और स्थेयर करें आज हम जानेंगे EBD सिस्टम क्या है EBD Electronic Break Force Distribution सबसे पहले हम जानते हैं कि ABS और EBD का नाम आजकर खुब सुनने को मिल रहा है सरकार ने आप वहानों में ABS और EBD जैसे फीचर को स्टेंडर्ड कर दिया है लेकिन क्या आप जानते हैं कि ABS और EBD क्या होते हैं और ये एक वहान में कैसे काम करते हैं इनका मतलब क्या होता है इन सब सवालों के जवाब आपको इस Special Report में मिलेंगे जाने क्या होता है EBD EBD को Electronic Brake Force System कहते है ये एक ऐसा सिस्टम है जो कि आपके गाड़ी की रफ्तार भार और रोड की कंडिशन के हिसाब से ब्रेक अलयग अलग पहिये को अलग अलग ब्रेक Force देता है जब कभी एक दम से ब्रेक लगते है तो गाड़ी आगे की तरफ को दपती है और जब किसी मोड पर गाड़ी को मोड़ते है तो गाड़ी का वजन और उस पर बेठी सवालीयों का भार एक तरह होता है ऐसे में कि इसकीड होने की संभावना बहुत अधिक बढ़ जाती है क्योंकि इवीडी सिस्टम वजन और रोड कंडिशन के अनुसार अलग अलग पहियों को अलग अलग ब्रेक फोर्स देता है जिसकी वज़ा से काड़ी ऐसे परिस्तिति में भी कंटोल में रहती है और इसकीड नहीं होती है अलग अलग सिस्टम जानकारी के लिए बता दे कि एब्यस और इवीडी दोनों ही अलग अलग सिस्टम है लेकिन वहानों में ये दोनों ही एक साथ काम करते है इसलिए इन दोनों का नाम भी हमेशा एक साथ ही लिया जाता है उम्मीद करता हूं मेरे दोस्तों आपको EBD सिस्टम समझ में आगे होगा तो दोस्तों मैंने चैनल को सब्सक्राइब पर लाइक करें और कमेंट जरूर करना में दोस्तों आगे और ऐसी जानकारी लेकर आजाओंगा मैं आपके लिए ओके दोस्तों गुड़ बाई हैव नाइस जे